हेलो दोस्तों, नमस्कार। MCC classes में दोस्तों आपका स्वागत है। आज हम देखने वाले हैं कि मध्य जो आपका भारत देश है, अपने भारत देश में कौन क्या है, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप जानते होंगे दोस्तों, तो सबसे पहले बात करते हैं राष्ट्रपति की। तो जो भारत के राष्ट्रपति वर्तमान में दोस्तों वो कौन है? रामनाथ कोविंद। ये आप सभी लोग जानते होंगे, है ना। इस बाकी सभी चीज में आपको डिटेल से और ट्रिक के माध्यम से पढ़ाऊंगा, पर जो चीजें आपको याद है थोड़ा सा, है ना, वो चीज अपन डिस्कस कम करेंगे। दूसरा आता है उपराष्ट्रपति, तो ये है हमारे एम वेंकैया नायडू। तो राष्ट्रपति महोदय हैं रामनाथ कोविंद और उपराष्ट्रपति हैं एम वेंकैया नायडू, ठीक है। अब बात करते हैं दोस्तों अटॉर्नी जनरल की, जिन्हें हम महान्यायवादी भी बोलते हैं। तो महान्यायवादी कौन है दोस्तों? के के वेणुगोपाल। कैसे याद रखना है दोस्तों? न्याय कौन करता है दोस्तों, है ना, न्याय कौन करता है? जो अपना खास व्यक्ति है वो न्याय करेगा। अब न्याय मतलब समझना इस चीज को, तो न्याय कौन करेगा? अपने लिए भगवान करेंगे। कौन करेंगे? के के वेणुगोपाल, ठीक है। अपन के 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 उनसे क्या बोलेंगे? हमारा न्याय करो। के के वेणुगोपाल याद रखना, महान्यायवादी है, ठीक है। इन्हीं को अटॉर्नी जनरल बोला जाता है। दूसरा आता है सोलिसिटर जनरल। तो सोलिसिटर जनरल दोस्तों तुषार मेहता है, ठीक है। जैसे आपने देखा होगा तारक मेहता का उल्टा चश्मा, ठीक है, तो उसी से याद रखना दोस्तों, ये क्या है? सॉलिड चीज है। ये क्या है? सॉलिड है। मेहता साहब क्या है? सॉलिड है। तो सोलिसिटर जनरल कौन होगा? तुषार मेहता। नेक्स्ट आता है सीएजी, ठीक है। तो सीएजी कौन है दोस्तों? राजीव महर्षि। ये पहले थे, अब बन गए कौन दोस्तों? गिरीश चंद्र मुर्मू। तो गिरीश चंद्र मुर्मू याद रखना सीएजी के पद पे वर्तमान कार्यरत है, ठीक है। आगे की चर्चा करते हैं। आगे आता है दोस्तों मुख्य न्यायाधीश। तो जो भारत के सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश हैं वो हैं शरद अरविंद बोबड़े, ठीक है। तो अरविंद से याद रखना दोस्तों, ठीक है, ये शरद से याद रख लेना। तो शरद अरविंद बोबड़े क्या है? मुख्य न्यायाधीश हो गए। फिर आता है मुख्य चुनाव आयुक्त। तो मुख्य चुनाव आयुक्त हैं दोस्तों सुनील अरोड़ा, ठीक है। अपन क्या है, अड़ी जाते हैं कि इस बार हम तो क्या देंगे, वोट दे के ही रहेंगे, ठीक है, क्योंकि हमें अधिकार है इस चीज का। तो अरोड़ा याद रखना, सुनील अरोड़ा। तो मुख्य चुनाव आयुक्त कौन हो गए दोस्तों? सुनील अरोड़ा जी हो गए। फिर आता है मुख्य सूचना आयुक्त, यानी कि सूचना किससे मिल रही है दोस्तों हमें? विमल जुल्का से। किससे मिल रही है? विमल जुल्का। पहले सुधीर भार्गव थे, अब हो गए विमल जुल्का। तो याद रखिएगा सूचना मिल रही किससे? जुल्का जी से, ठीक है। फिर अगला आता है दोस्तों मुख्य आर्थिक सलाहकार। तो भारत सरकार के मुख्य आर्थिक सलाहकार है कृष्णमूर्ति सुब्रमण्यम। तो कृष्णमूर्ति सुब्रमण्यम ये किसकी मूर्ति? कृष्ण भगवान की मूर्ति है ना, उसी उनसे क्या हो रहा है, अपना मुख्य आर्थिक सलाहकार है हमारे वो। फिर आता है राष्ट्रीय, है ना, ये राष्ट्रीय दोस्तों राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार कौन है? आप जानते हैं अजित डोभाल जो है राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार है, ठीक है। फिर आता है महिला आयोग की अध्यक्ष कौन है? तो रेखा शर्मा, ये महिला आयोग की अध्यक्ष है। फिर आता है लोकसभा अध्यक्ष, तो ओम बिरला, इनको भी आप जानते होंगे दोस्तों। आगे अब बात करेंगे ट्रिक के माध्यम से, क्योंकि यह आप लोगों ने कम पढ़ रखे हैं। हाँ तो दोस्तों बात करते हैं लोकसभा महासचिव। तो लोकसभा जो है दोस्तों, लोकसभा के महासचिव हैं स्नेहलता श्रीवास्तव, और ये प्रथम महिला महासचिव है लोकसभा की स्नेहलता श्रीवास्तव, ये आपको याद रखना है।
फिर आता है दोस्तों राज्यसभा के उपसभापति। तो दोस्तों राज्यसभा के उपसभापति हैं हरिवंश नारायण सिंह, वापस से दोबारा इनको ही चुना गया है। तो राज्यसभा के उपसभापति कौन है? हरिवंश नारायण सिंह। और प्रश्न आएगा कि राज्यसभा के सभापति कौन है, तो हमें याद रखना है जो उपराष्ट्रपति होते हैं दोस्तों, है ना, उपराष्ट्रपति जो होते हैं वही राज्यसभा के सभापति होते हैं। तो वर्तमान में उपराष्ट्रपति कौन है दोस्तों? एम वेंकैया नायडू। ये चीज आपको अच्छे से याद रखना है। अगला आता है कि राज्यसभा में विपक्ष के नेता कौन है, तो राज्यसभा में विपक्ष के नेता गुलाम नबी आजाद है। तो गुलाम व्यक्ति ही विपक्ष में भेटेगा, ऐसा आप याद रखना। नेक्स्ट आता है इसरो के चेयरमैन। तो इसरो यानी इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, क्या है दोस्तों? इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, इनके जो अध्यक्ष हैं वो है के सिवान। कौन है दोस्तों? के सिवान है, ये आपको याद रखना है। फिर आता है DRDO यानी defence research and development organisation, इसके जो प्रमुख है दोस्तों वो है जी सतीश रेड्डी। ठीक है, तो DRDO यानी डू यानी कि करना, तो आपको तैयार रहना है दोस्तों, रेड्डी रहना है। क्या रहना है? रेड्डी रहना है। ठीक है, इसरो यानी कि सिवान साहब हो गए अपने। फिर आता है सेबी। सेबी की मैं बात करूं, security exchange board of India, इसका फुल फॉर्म क्या है दोस्तों? Security exchange board of India, इसका फुल फॉर्म है। इसके जो अध्यक्ष हैं वो अजय त्यागी, यानी सेबी त्यागी, सेबी त्यागी, क्या त्यागी? सेबी त्यागी। ऐसे आप याद रखना, ये सिर्फ याद करने का तरीका है थोड़ा, ठीक है, ताकि अपने माइंड में बना रहे। इन चीजों का बार बार रिवाइज करना है दोस्तों आपको, और बार बार पढ़ना है, क्योंकि इन चीजों को आप बार बार जितनी बार पढ़ोगे देखोगे तो वो आपको थोड़ा याद रहेगी। ठीक है, और ये एक नंबर में आ जाता है प्रश्न, आपको पता होना चाहिए इस चीज का कि पूछ लेगा सेबी के अध्यक्ष कई बार आ चुके हैं भैया, तो इस प्रकार के प्रश्न बनते हैं, तो आप अच्छे से थोड़ा क्लियर कर दीजिए, है ना। और बाकी दोस्तों आप थोड़ा इस चैनल को शेयर कीजिए, सपोर्ट कीजिए, ठीक है। आगे बहुत सारी जानकारी मैं बता रहा हूं। अगला आता है RBI। तो RBI के जो गवर्नर है दोस्तों वो है शक्तिकांत दास। तो RBI ने कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया हम जानते हैं, तो इसमें क्या होता है दोस्तों, शक्ति है, ठीक है, बैंकों का बैंक बोलते हैं RBI को, तो शक्ति इनमें है ना, तो शक्तिकांत दास हो गया। फिर है SBI के जो अध्यक्ष हैं वो है रजनीश कुमार। अब याद है दोस्तों SBI में बहुत ज्यादा भीड़ लगी रहती है ब्रांचों में, तो रंज है ना, गुस्सा आ जाता है कई बार, है ना, वहां के साहब को या फिर लोगों को कि बहुत ज्यादा भीड़ है यार, कैसे क्या करें, तो रंज आ जाता है, तो रजनीश कुमार याद रखिएगा। अगला आता है IB, intelligent bureau, ये है अरविंद कुमार। तो अरविंद कुमार क्या है दोस्तों? इंटेलिजेंट है। अरविंद कुमार क्या है? इंटेलिजेंट है, तो इसको आप ऐसे याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है दोस्तों कि रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष, इनको बोलते हैं वीके यादव। क्या बोलते हैं दोस्तों? वीके यादव। तो वीके यादव से हो जाएगा विनोद कुमार यादव, ये चीज आपको ध्यान देना है, क्या हो जाएगा? वीके यादव।
नेक्स्ट आता है दोस्तों 14वें वित्त आयोग के अध्यक्ष। तो 14 वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है? YV Reddy. कौन है दोस्तों? YV Reddy, यानी 14वें वित्त आयोग के अध्यक्ष हैं YV Reddy, अच्छे से याद रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न आता है कि 15वें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है? तो NK Singh. कैसे याद रखना है? 14 में क्या हो गया? रेड्डी हो गए, ठीक है। 15 में क्या हो गया? सिंह हो गया। तो NK Singh अपने वर्तमान यानी कि 15वें वित्त आयोग याद रखना, वर्तमान में 14वें वित्त आयोग है आपका। अगली बात करते हैं तो बात आती है दोस्तों लोकपाल की। तो जो भारत के हैं, भारत के लोकपाल है दोस्तों पिनाकी चंद्र घोष, ठीक है। तो लोकपाल याद रखना, लोकपाल यानी कि पिनाकी चंद्र घोष, है ना। तो लोकपाल क्या करते हैं? अच्छा कार्य करते हैं, तो सबकी क्या हो जाती है? पिन्नटी हो जाती है ना, याद रखना। तो पिनाकी चंद्र घोष क्या हो गए? लोकपाल हो गए। फिर आता है रो के अध्यक्ष कौन है दोस्तों? सामंत गोयल। जो रोएगा उसका सामंत कोई नहीं रहेगा, ठीक है, ऐसे याद रखना, जो रोएगा उसका सामंत कोई नहीं रहेगा, ठीक है, इसलिए गोल पे ध्यान रखो। तो रो के जो अध्यक्ष हैं वो है श्रीमान सामंत गोयल जी। फिर आता है सीबीआई। सीबीआई के अध्यक्ष हैं दोस्तों ऋषि कुमार। ये ऋषि कुमार आपके मध्य प्रदेश से हैं, ये आपको याद रखना है, ठीक है। तो CBI central bureau of investigation के अध्यक्ष हैं ऋषि कुमार शुक्ला, ठीक है। फिर आता है यूपीएससी, आप जानते होंगे, तो यूपीएससी के अध्यक्ष अरविंद कुमार। दोस्तों अभी एक जानकारी है कि शायद यूपीएससी के अध्यक्ष चेंज हो गए, अगर चेंज हो गए तो दोस्तों प्लीज इसको कमेंट में हमें जरूर करें कमेंट, ठीक है, ताकि इसको अपडेट करें हम, है ना। बाकी आप याद रखना अरविंद सक्सेना यूपीएससी के अध्यक्ष, ठीक है। फिर आता है नीति आयोग के अध्यक्ष। तो दोस्तों जो नीति आयोग है ना, नीति आयोग के अध्यक्ष वही होते हैं जो भारत देश के प्रधानमंत्री है, यानी कि जो व्यक्ति प्रधानमंत्री के पद पर रहता है वही आपके नीति आयोग का अध्यक्ष रहता है। तो वर्तमान में हमारे नीति आयोग के अध्यक्ष हैं नरेंद्र मोदी, यानी कि वर्तमान भारत देश के प्रधानमंत्री दोस्तों, ठीक है। अगला प्रश्न आता है कि नीति आयोग के उपाध्यक्ष, तो नीति आयोग के उपाध्यक्ष है दोस्तों राजीव कुमार। कौन है साथियों? राजीव कुमार उपाध्यक्ष है नीति आयोग के। नेक्स्ट आता है सीईओ, यानी कि नीति आयोग ही चल रहा है आपका, ठीक है। तो नीति आयोग के अध्यक्ष हो गए, नीति आयोग के उपाध्यक्ष हो गए, अब नीति आयोग के सीईओ, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर जिन्हें हम बोलते हैं। तो चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर कौन है दोस्तों? अमिताभ कांत। तो अमिताभ कांत को याद रखिएगा, ये सीईओ है और अक्सर यही प्रश्न आपका एग्जाम में घूमेगा, ठीक है। अगला प्रश्न आता है कि चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ यानी सीडीएस का पद आपने सुना होगा। तो सीडीएस यानी कि chief defence staff, chief of defence staff हम बोलते हैं सीडीएस के पद को। ये है बिपिन रावत। कौन है मेरे दोस्तों? बिपिन रावत, है ना, इनको याद रखिएगा, फर्स्ट सीडीएस के पद पे यही है। फिर आता है नौसेना।
तो दोस्तों जो नौसेना है, नौसेना के अध्यक्ष हैं एडमिरल करमवीर सिंह। एडमिरल जो पद है आपको याद रखना है, ये नौसेना का सर्वोच्च पद है, ठीक है। और कौन है वर्तमान नौसेना के अध्यक्ष? करमवीर सिंह। फिर आता है थल सेना। तो थल सेना के जो अध्यक्ष हैं वो है जनरल मनोज मुकुंद नरवणे। तो जनरल पद याद रखिएगा, मनोज मुकुंद नरवणे हो जाएगा। फिर अगला आता है वायुसेना। तो वायुसेना में पद होता है एयर चीफ मार्शल, सबसे ऊंचा पद। इसी में है राकेश कुमार सिंह भदौरिया। तो भदौरिया जी वायुसेना में है, थल सेना मनोज मुकुंद जी हो गए और नौसेना में करमवीर सिंह हो गए, ये आपको याद रखना है। फिर आता है दोस्तों BCCI, भारतीय cricket control board of India की हम बात करेंगे। तो ये है दोस्तों BCCI के अध्यक्ष और सचिव। तो अध्यक्ष जानते होंगे दोस्तों, अभी वर्तमान में IPL चल रहा है तो सौरव गांगुली जी, ठीक। और इन्हीं की जो सचिव है दोस्तों BCCI के, वो है जय शाह, है ना। अमित शाह सुना होगा आपने, है ना। वर्तमान में क्या है दोस्तों, गृह मंत्री, होम मिनिस्टर, है ना, केंद्रीय होम मिनिस्टर, उन्हीं के ये पुत्र हैं जय शाह। तो ये कुछ प्रश्न हैं दोस्तों जो आपको अच्छे से याद रखना है। 2-3 और मैं बता देता हूं कि जो SSC के अध्यक्ष हैं दोस्तों वो है व्रज राज शर्मा, जानते होंगे। और LIC के अध्यक्ष हैं MR Kumar, है ना, MR Kumar आप याद रखना दोस्तों, ठीक है। तो ये कुछ आपके साथ डिटेल होती है, आगे चर्चा करते हैं हम। तो ये आपके सब कंप्लीट होते हैं दोस्तों। तो प्लीज वीडियो को थोड़ा लाइक कीजिएगा, शेयर जरूर कीजिए दोस्तों, और प्लीज इसको थोड़ा आप शेयर करेंगे, थोड़ा हमारा सपोर्ट करेंगे तो हमें भी अच्छा लगेगा और हम भी आपके लिए अच्छी अच्छी चीजें लेके आएंगे। तो प्लीज दोस्तों इसको शेयर कीजिए और थोड़ा आपके सपोर्ट की आवश्यकता है। अगर अभी तक आप टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं तो दोस्तों MCC classes है ना, ये आपको थोड़ा सर्च कर लेना है बियावरा, ठीक है, कैपिटल अक्षर में टेलीग्राम चैनल पे, ठीक है, MCC classes Biaora, ठीक है दोस्तों, MCC classes Biaora, ये आपको सर्च करना है टेलीग्राम चैनल से जुड़ने के लिए, जहां पे आपको सभी प्रकार की जानकारी मिलेगी दोस्तों, है ना। वैकेंसी से रिलेटेड भी, कहाँ के कौन सी वैकेंसी निकली है और कहाँ पे आपके क्या चीज पढ़नी चाहिए, हर चीज आपके करंट अफेयर भी आता है, हिंदी इंग्लिश सभी चीजें वहां पे अपडेट होती रहती है। तो प्लीज दोस्तों शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। धन्यवाद साथियों।